Hello everyone, welcome back to Remarkable Studies. आज हम अपने चैनल के ऊपर अपने टॉपिक को कंटिन्यू कर रहे हैं। टॉपिक है हमारा significance of TQM with reference to human resources. ये है हमारी वीडियो का part two. Part one already channel पे अवेलेबल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें मैंने डिटेल में समझाया है कि what do you mean by human resources और ये कैसे इम्पॉर्टेंट है, कैसे सिग्निफिकेंट है एक स्कूल के लिए। आज हम उन पॉइंट्स को फर्दर कंटिन्यू करेंगे। part 2 को स्टडी करने से पहले आप part 1 को ज़रूर स्टडी कर लें, ठीक है। चलिए करते हैं कंटिन्यू। सबसे पहला पॉइंट है हमारा यहाँ पे एम्पावरिंग कलीग्स। कलीग्स मतलब कि, अ, जैसे मैं टीचर हूँ किसी स्कूल में, तो मेरे जो साथी होंगे वो मेरे क्या होंगे, कलीग्स होंगे, ठीक है। Under TQM leaders empower colleagues. अब देखो यहाँ पे सपोज करो हम यहाँ पे स्कूल के साइंस डिपार्टमेंट की बात करते हैं, मतलब जितनी टीचर्स साइंस पढ़ाती हैं वो सारी टीचर्स क्या बन जाएंगी, एक टीम बन जाएंगी, ओके। अब उस टीम को च-, मैनेज करने के लिए वो टीम वाले अपने में से एक पर्सन को चुन लेंगे। हो सकता है वो स्कूल का सीनियर साइंस टीचर हो, तो वो इस टीम का बन जाएगा लीडर। अब लीडर का क्या काम है कि अपने साथियों को एम्पावर करे, मतलब कि अगर उनको कोई प्रॉब्लम है, उनको डाउट है, उनको वो दूर करे और मोटिवेट करे उनको कि आप अच्छा से अच्छा क्लासेस में पढ़ाइए। Leader don't believe in criticism. Leader जो है वो क्रिटिसिज्म में बिल्कुल बिलीव नहीं करता, मतलब कि वो अपने कलीग्स को, अपने साथियों को कभी भी क्रिटिसाइज़ नहीं करेगा कि अगर उन्होंने बाई चांस कोई गलती कर दी तो उनको डांटेगा नहीं या बार-बार एक ही बात रिपीट नहीं करेगा कि आप हमेशा गलतियां करते रहते हो, आप बिल्कुल भी इम्प्रूव नहीं हो सकते, ऐसा कुछ नहीं होगा। वो जो लीडर है अपने साथियों को अपने साथ लेके चलेगा और उनको कहेगा कि हमें इस स्कूल ने अपॉइंट किया है, हमारा मोटिव है कि हम इस स्कूल के बच्चों को इतना अच्छा पढ़ाएं कि सबसे अच्छा रिजल्ट हमारे स्कूल के बच्चों का हो। Leaders constantly put an eye on activities done by their mates. Mates का मतलब भी होता है साथी। So that they can help them in improving their work. जो लीडर्स हैं वो कॉन्स्टेंटली अपनी आंखों को गड़ाए रखते हैं अपने साथियों की एक्टिविटीज़ के ऊपर कि वो क्या काम कर रहे हैं। अगर वो काम ठीक ढंग से कर रहे हैं तो अच्छी बात है, उनको और मोटिवेट किया जाए, शाबाशी दी जाए, उनको बाकियों के आगे अप्रिशिएट किया जाए कि अगर ये पर्सन्स इतना अच्छा काम कर सकते हैं आप भी कर सकते हो, ओके। और जो उनको हेल्प करेगा उनकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए। Training and teaching skills.
हर एक टीचर को कुछ ना कुछ स्किल्स की ज़रूरत होती है। कोई टीचर ब्लैक बोर्ड राइटिंग में अच्छा होगा, कोई टीचर जो है वो क्वेश्चनिंग टेक्निक में अच्छा होगा। इसलिए टीचर्स को ये चीज़ बतानी चाहिए कि आप अपने साथियों से पूछो कि वो क्लास में ये मेथडोलॉजी यूज़ करते हैं तो वो किस तरह बच्चों को पढ़ा पाते हैं। तो इस तरह उनकी जो है वो ट्रेनिंग होती रहेगी। And promoting collegiality by involving all in organisational decision making. यहाँ पे मैंने वर्ड यूज़ किया है कॉलीजियलिटी। कॉलीजियलिटी का मतलब होता है कोऑपरेशन। टेक्निकल टर्म्स में अगर हम बात करें, कॉलीजियलिटी का मतलब होता है कोऑपरेशन। और जो लीडर है वो ये चीज़ प्रमोट करता है कोऑपरेशन सभी टीचर्स के बीच में by involving all in organisational decision making. उन सभी को इन्वॉल्व किया जाता है उस स्कूल के डिसीजन मेकिंग में। जैसे साइंस टीचर्स हैं, यहाँ पे हम उसी एग्जांपल को कंटिन्यू करते हैं। अब लीडर ये सोच रहा है कि क्यों ना हम अपने स्कूल में साइंस फेयर ऑर्गेनाइज करें, तो वो अपने जितने भी साइंस के टीचर्स हैं उनको बुलाएगा और उन सभी की बातों को मद्देनज़र रखा जाएगा कि हर एक टीचर क्या बोल रहा है, पूरी लिस्ट बनेगी। और अगर उस लीडर को उन टीचर्स के डिसीजंस अच्छे लग रहे हैं तो डेफिनेटली उनके डिसीजंस को माना जाएगा, जिससे वो जो टीचर्स हैं वो और ज़्यादा मोटिवेट होंगे और बड़े ही अच्छे ढंग से काम करने के लिए तैयार हो जाएंगे। ठीक है, समझ लगा। यहाँ पे TQM अप्रोच अप्लाई हुई from the point of view of a leader. इसी तरह हम प्रिंसिपल की भी बात कर सकते हैं। प्रिंसिपल भी क्या है, पूरे स्कूल का लीडर, और प्रिंसिपल को भी अपने साथी जो टीचर्स हैं उनको साथ लेके आगे चलना चाहिए। ये नहीं कि कई टीचर्स जो है वो कई बार अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाते तो उनको डांटो, बाकी कलीग्स के आगे उनको डांटो, ये चीज़ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अगर आपको किसी टीचर की कोई बात नहीं अच्छी लग रही तो आप उनको सेपरेट अपने कैबिन में बुलाइए और वहाँ पे उनको बताइए कि आप इस स्किल को इस तरह इम्प्रूव करें तो डेफिनेटली आप इम्प्रूव कर पाएंगे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Involvement of all in decision making. जितने भी पर्सनस हैं आपके स्कूल में उनकी इन्वॉल्वमेंट लेके आई जाए डिसीजन मेकिंग में। In a school involvement of all is undertaken while taking decisions. Decisions लेते टाइम काफ़ी सारे पर्सनस की इन्वॉल्वमेंट जो है वो स्कूल द्वारा ली जाती है। It reduce the chance of opposition. अगर आप सभी टीचर्स को इंक्लूड कर लोगे डिसीजन मेकिंग में या उनकी टीम्स के हेड्स को इंक्लूड कर दोगे तो कोई भी टीचर आपके डिसीजन को अपोज नहीं करेगा।
और सारे टीचर्स मोटिवेट होंगे to work for the development and improvement of the school, कि वो स्कूल के लिए डेवलपमेंट करें और स्कूल की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करें। Everyone will easily follow the decisions that are made in collective way. हर कोई फॉलो करेगा डिसीजंस जो उस मीटिंग में लिए गए हैं। अब प्रिंसिपल ने जो है वो मीटिंग रखी है टीचर्स के साथ, प्रिंसिपल ने सिर्फ और सिर्फ जो उसके फेवरेट टीचर्स हैं उनको बुला लिया मीटिंग में और उन सभी ने मिलके डिसीज़न ले लिया। हो सकता है टीचर्स खुशी-खुशी उस डिसीज़न को ना माने, तो इन सिचुएशंस को अवॉइड करने के लिए अच्छी यही बात है कि सारे टीचर्स की इन्वॉल्वमेंट अप्रोप्रिएटली की जाए मीटिंग्स में। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा फीडबैक। फीडबैक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है किसी भी रिसोर्स को प्रॉपरली यूज़ करने के लिए, और TQM बहुत ज़्यादा फोकस करता है फीडबैक के ऊपर। Feedback is used to develop human resources, particularly teachers, principals, non-teaching staff, etcetera and etcetera. Feedback को यूज़ किया जाता है हमारे स्कूल की सारी Human resources को प्रॉपरली डेवलप करने के लिए, क्योंकि फीडबैक का मतलब क्या है कि किसी ने कोई काम किया, अब आप उनको बता रहे हो कि आपने सही चीज़ें क्या की और गलत चीज़ें क्या की। इसलिए फीडबैक टीचिंग में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बताया गया है, क्योंकि ये जितनी भी फैकल्टी है हमारे स्कूल की उनको डेवलप करने में हेल्प करता है। फीडबैक में भी कलेक्टेड फ्रॉम, फीडबैक किससे कलेक्ट किया जा सकता है? स्टूडेंट से, पीयर्स से, पीयर्स मीन्स साथी, पेरेंट्स के साथ और कम्युनिटी मेंबर्स के साथ। इन सभी लोगों को इन्वॉल्व किया जा सकता है फॉर गिविंग फीडबैक। अब आपने कोई नया टीचर अपॉइंट किया स्कूल में, उसने क्लास में डेमो दिया, वन वीक के लिए पढ़ाया, तो आप उस क्लास के स्टूडेंट्स को अपने पास बुला के ये पूछ सकते हो कि उस टीचर ने कैसा पढ़ाया, आपको अच्छा लगा या नहीं। या जब टीचर क्लास में पढ़ा रहा है तो दो टीचर्स उनको इवैल्यूएट करने के लिए क्लास में बैठ सकते हैं कि टीचर किस तरह क्लास में पढ़ा रहा है। Different techniques, different methodologies use की जा सकती हैं to provide feedback to the teachers. For feedback rating scale technique can be used. Feedback देने के लिए रेटिंग स्केल टेक्निक जो है वो हम यूज़ करते हैं। अब जो स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी ट्रेनिंग लगा ली हुई है स्कूल्स में, उनको तो रेटिंग स्केल के बारे में इंफॉर्मेशन होगी कि रेटिंग स्केल होता क्या है और क्या कैसे बनता है। एक बारी मैं फिर भी आपको बता देती हूँ उसका फॉर्मेट, रेटिंग स्केल होता क्या है। रेटिंग स्केल होता है एक टेबल जिसमें आपको कुछ कंपोनेंट्स दिए होते हैं और साथ ही साथ आपको स्केल दिया होता है। स्केल में आपको नंबर्स प्रोवाइड होते हैं और जो आपको इवैल्यूएट कर रहा है, जिसने आपको फीडबैक देना है, वो आप देखता है कि इस कंपोनेंट में आपने कैसी परफॉर्मेंस दी है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको रेटिंग जो है वो दे देता है। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि आपने स्केल जो दिया है ना उसकी डिस्क्रिप्शन ज़रूर दें कि फाइव नंबर अगर आपको मिलेंगे तो उसका मतलब है आपकी परफॉर्मेंस जो है वो एक्सीलेंट है। अगर आपको फोर स्केल पे रेट किया गया, it means your performance is good. Three पे किया गया तो आपकी परफॉर्मेंस एवरेज है, टू पे किया गया तो बिलो एवरेज, और अगर वन मिला आपको it means your performance is poor. ठीक है, अब यहाँ पे देखो फर्स्ट जो कंपोनेंट है वो है कॉन्फिडेंस। चेक करेगा आपका इवैल्यूएटर कि आपने किस तरह कॉन्फिडेंटली क्लास में पढ़ाया, उसको लगा कि आपका कॉन्फिडेंस तो भाई बहुत अच्छा था, उसने आपको दे दिए फोर। पंक्चुअलिटी की आप टीचर जो है वो क्लास में टाइम पे पहुँच रहा है, लेक्चर स्टार्ट हो गया नाइन थर्टी पे और आप क्लास में पहुँचे हो नाइन फोर्टी फाइव पे, पंद्रह मिनट लेट, इम्प्रेशन गया तो यहाँ पे आपको वो दो नंबर भी दे सकता है और एक नंबर भी दे सकता है अगर आपके पास जेन्युइन रीज़न नहीं है कि आप पंद्रह मिनट कहाँ थे। इस तरह मतलब रेटिंग स्केल बनता है और ये डिस्क्रिप्शन देनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो हमें ये बताती है कि पर्टिकुलर नंबर कितने मार्क्स के लिए है। आगे लास्ट पॉइंट है फीडबैक रिड्यूसेस वीकनेसेस। अब आपने किसी को फीडबैक दे दिया पंक्चुअलिटी के ऊपर कि आप टाइम पे क्लासरूम में पहुंचिए, तो उस पर्सन ने अपनी इस वीकनेस को दूर कर दिया। अब नाइन थर्टी का लेक्चर है तो वो पर्सन एग्जैक्ट नाइन थर्टी पे क्लास में पहुंच रहा है और उसने अपनी वीकनेस को दूर कर दिया। Sustain development of human beings, और जो चीज़ उसमें अच्छी है उसको वो बरकरार रखता है। अब आपने टीचर को कॉन्फिडेंस में दिए थे four scale, it means teacher को ये पता लगा कि मैं कॉन्फिडेंट हूँ पूरी तरह से क्लास में पढ़ाते हुए, कुछ और मुझे मेहनत करने की ज़रूरत है। और अगली बारी जब आप क्लास में गए तो आपने देखा कि ये तो पहले से भी अच्छा कॉन्फिडेंस है, तब आपने उनको स्केल के ऊपर दे दिए फाइव मार्क्स। ठीक है, ये चीज़ समझ लगी आपको फीडबैक कैसे हमारे लिए हेल्पफुल है टीचर्स की डेवलपमेंट के लिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है म्यूचुअल इवैल्यूएशन। अब जो हमने पिछला पॉइंट किया वो था कि हमें कोई आके बताए कि हाँ जी आपने ये गलतियां हैं, ये आपके पॉइंट्स जो हैं वो सही हैं। म्यूचुअल मीन्स यहाँ पे जो टीचर है वो खुद अपनी परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करता है कि मेरे में क्या कमियां हैं और मैं इसको कैसे ठीक कर सकता हूँ। Continuous feedback is given by others to improve performance, सारे देते हैं, but self evaluation is also important. अपने आप को खुद इवैल्यूएट करना भी अच्छी बात है। In this the person evaluates its own task, identify where he or she is lacking and try to avoid such situations further. अब टीचर अपने रेटिंग स्केल्स चेक कर रहा है कि हमेशा उसको इस पर्टिकुलर रेटिंग स्केल पे थ्री नंबर मिल रहे हैं या टू मिल रहे हैं या वन मिल रहा है, तो वो देखेगा कि क्यों मुझे इतने कम नंबर मिल रहे हैं इस पर्टिकुलर स्केल के ऊपर, और वो उस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करेगा कि वो फोर और फाइव नंबर तक पहुँचे। इस तरह जब कई बारी हम अपना सेल्फ इवैल्यूएट करते हैं ना, तो हम अपनी गलती को अच्छे तरीके से समझ पाते हैं और उसको जल्दी से जल्दी ठीक भी कर लेते हैं।
Next point, reduce wastage and stagnation. TQM approach properly analyse करती है कि उसके स्कूल में कितनी Human resources की ज़रूरत है। TQM helps in reducing wastage and stagnation. Wastage को तो रिड्यूस करता ही है, साथ ही साथ स्टेगनेशन को भी एलिमिनेट करता है। स्टेगनेशन का मतलब होता है एक ही लेवल पे खड़े रहना, बस यहाँ पे है ना आपका ग्राफ यहाँ से ऊपर जा रहा है और ना यहाँ से नीचे जा रहा है, आप इसी पॉइंट के ऊपर अटके हुए हो। TQM इस चीज़ को बिल्कुल ही ख़त्म कर देती है। If in a school there is requirement of only thirty teachers, अब हमने एक नया स्कूल खोलना है, हमें पता है कि हमें सिर्फ और सिर्फ थर्टी टीचर्स की रिक्वायरमेंट है। Under TQM approach only thirty teachers are employed, तो हमारे स्कूल में सिर्फ और सिर्फ थर्टी टीचर्स की ही एम्प्लॉयमेंट होगी। हमने पहले TQM अप्रोच अप्लाई नहीं की, हमने रख लिए चालीस टीचर। जब हमने स्कूल बनाया तो हमने देखा कि हमें तो सिर्फ तीस टीचर्स की ज़रूरत है, अब इन दस टीचर्स का क्या किया जाए। तो ये बात गलत है कि पहले आपने टीचर्स को रखा फिर आप उनको कह रहे हो कि हमें एम्प्लॉयमेंट की और ज़रूरत नहीं है तो आप हमारे इंस्टीट्यूशन से जा सकते हो, ऐसे तो उस इंस्टीट्यूशन का ही नाम ख़राब होगा। इसलिए TQM अप्रोच को अप्लाई करके देखो कि कितने एम्प्लॉयज़ की आपको ज़रूरत है। Everyone emphasis is made to train staff at any cost. फिर जो आपने स्टाफ रखा है उसको ट्रेनिंग दो ताकि वो बेस्ट वे से क्लासेस में पढ़ाएं, नई एक्टिविटीज़ इंट्रोड्यूस करें, कॉम्पिटिशन्स करवाएं और स्कूल की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको प्रॉपरली मैनेज कर पाएँ। नेक्स्ट पॉइंट, हायर अथॉरिटीज़। यहाँ पे हम TQM में सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉयज़ की, टीचर्स की, प्रिंसिपल्स की ही नहीं बात कर रहे हैं, बल्कि हायर अथॉरिटीज़ की भी बात कर रहे हैं। हायर अथॉरिटी मतलब मैनेजमेंट या प्रिंसिपल या एक टीम है उसका पर्टिकुलर हेड। यहाँ पे हायर अथॉरिटी का मतलब है ये। TQM focus on democratic and flexible role of higher authority. TQM कहता है कि जो हायर अथॉरिटी है ना, उनका रोल कैसा होना चाहिए, फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल मीन सिचुएशन के अकॉर्डिंग वो चेंज करें अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस को। और डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी का आपको पता ही है, जहाँ पे हर एक पर्सन के पास राइट होता है, right to speech, right to express their opinions. इसी तरह स्कूल की हायर अथॉरिटी भी उसके इंस्टीट्यूशन में काम करने वाले सभी लोगों को ये राइट दे कि वो अपनी मर्ज़ी से इंस्टीट्यूशन में अगर कोई खामी है, कोई डेवलपमेंट वो चाहते हैं या वो कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो उसको हायर अथॉरिटीज़ के सामने रख पाएँ। It means everyone in school can easily, without any hesitation, talk about the problems with higher authorities. अगर उनको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उनको भी वो अप्रोप्रिएटली ठीक कर पाए।
Even flexibility motivated the person to give effective advice. Flexibility जो है वो दूसरों को मोटिवेट करती है इफेक्टिव एडवाइस देने के लिए for the wellbeing of school. अगर आपका हायर अथॉरिटी जो है वो फ्लेक्सिबल नहीं है, कोई टीचर हायर अथॉरिटी के मेंबर्स को नहीं मिल पा रही, तो, तो वो कोई सजेशन नहीं दे पाएंगे और वो हेजिटेट करेंगे कि पता नहीं हायर अथॉरिटीज़ के लोग उनकी बात मानेंगे, उनको डांट ना दे कि आप हमारा टाइम वेस्ट कर रहे हो, आपका काम पढ़ाना है, सजेशन देना नहीं है। तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। डेमोक्रेसी और फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी हद तक इंस्टीट्यूशन में फॉलो की जानी चाहिए। Selection of students. Today in education students can not be selected. एक इंस्टीट्यूशन स्टूडेंट्स नहीं सिलेक्ट कर सकता कि हम इसी स्कूल, इसी कैटेगरी के लोग बच्चों को पढ़ाएंगे, दूसरी कैटेगरी के बच्चों को नहीं पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। ये चीज़ थी गुरुकुल टाइम पे। एंशिएंट टाइम में आपको पता है गुरुकुल सिस्टम होता था जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हाई क्लास जो लोग होते थे उनके बच्चों को पढ़ाया जाता था और लड़कियों को तो गुरुकुल्स में पढ़ाया ही नहीं जाता था। बट आज ये सिनेरियो नहीं है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस कोई भी बच्चों को सिलेक्ट नहीं कर सकते कि हम इन्हीं बच्चों को पढ़ाएंगे। There are numerous acts and laws such as RTE, SSA, inclusive education. Numerous acts हैं, right to education, Sarva Shiksha Abhiyan, inclusive education concept, ये सारे जो लॉज हैं ये स्टूडेंट्स की सिलेक्शन को बिल्कुल ही रोकते हैं और ये कहते हैं कि सारे स्टूडेंट्स इक्वल हैं और आपको इक्वल वे में जो है वो सभी को पढ़ाना है। नो डाउट कुछ कैटेगरीज के लिए ऑलरेडी सीट्स रिजर्व्ड हैं इंस्टीट्यूशंस में कि उनके साथ किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन ना हो कि इस कैटेगरी के लोगों को आप अपने स्कूल में एडमिशन नहीं दोगे। उनके लिए फ़ी स्ट्रक्चर्स भी फ्लेक्सिबल होते हैं, यूनिफॉर्म्स दी जाती हैं उनको, बहुत सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं अंडर डिफरेंट एक्ट्स, ताकि उन लोगों के साथ, उन स्टूडेंट्स के साथ किसी भी तरह का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो। ये पॉइंट था स्टूडेंट से related. Okay learners, this was all about. अब हमने डिटेल में डिस्कस कर लिए दोनों ही टॉपिक्स, Human resources वाला भी और फिजिकल रिसोर्सेज वाला भी। I hope आपको ये सारे पॉइंट समझ में आ गए हैं। अगर किसी भी पॉइंट में डिफ़िकल्टी है तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बताएं, मैं उसको आपको दोबारा समझा दूंगी। और इसके बाद हम जो टॉपिक करेंगे वो है norms and conditions for opening a school in CBSE board as well as in PSEB board. Stay tuned for next videos. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ लाइक, शेयर और कमेंट भी कर दो। Thank you.